Hello friends, welcome back to our channel Honours English. Today our topic is rhetorical devices of the poetry. Poetry की जो सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइसेस है वो हम करेंगे। तो इसके अंदर है metaphor, imagery, satire, rhyme, rhyme scheme जो होती है, stanzas, irony, voice oblique persona. तो सबसे पहला है हमारा metaphor. Metaphor का मतलब होता है रूपक, जिसके अंदर समानता होती है, किसी के किसी के साथ समानता दिखा के बताया जाता है उसको। जैसे हम कोई लाइन ले लेते हैं कि she looks like a shining moon, वह एक शाइनिंग मून की तरह दिखाई देती है, यानी कि उसकी तुलना मून के साथ कर दी और मून की जो शाइनिंग है वो उस लड़की के साथ या फिर लेडी के साथ कर दी गई। अगला है हमारा Imagery. Imagery का अर्थ होता है कल्पना, यानी कि हम किसी चीज़ की कल्पना करके उसे राइट डाउन करें, और Poetry में इसे इमेजाइन करके लिखा जाता है। जैसे किसी ने लिख दिया कि हमने कभी पैराडाइज तो नहीं देखा, हेवन नहीं देखा हमने कभी, लेकिन यदि हम सपोज करके उसे लिखें कि पैराडाइज में ये होता है वो होता है, तो वो जो लिखा गया है कि पैराडाइज में ये है वो है, तो वो इमेजरी, Imagery उसका जो Imagery डिवाइस होती है Poetry की वो यूज़ की जा रही है उसके अंदर। नेक्स्ट हमारा है rhyme स्कीम। जो पोइम में rhyme स्कीम होती है, जो हम A B B A A A A B B B ऐसी यूज़ करते हैं ना, वो होती है। तो इसके लिए हम एक पैराग्राफ देखते हैं। इसके अंदर रेड हेड और ब्लू और यू, ये दोनों सेम सेम वर्ड्स है। तो जो रेड हेड है उसकी तो rhyme स्कीम ए ए होगी और उनकी होगी बी बी, यानी कि पोएम की rhyme स्कीम हुई ए बी ए बी। अगला इसके अंदर है Stanzas. हर एक पोएम के अंदर Stanzas होते हैं, उन्हें अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया हुआ होता है। हमने कभी देखा होगा पोएम में अलग अलग Stanzas यूज़ किए हुए। अगला है हमारा Satire. पोएम में एक प्रकार से Satire भी यूज़ किया जाता है। Satire बोले तो किसी पर कटाक्ष करना, जैसे किसी ने किसी के बारे में कोई किसी की आदत बुरी लगती हो और उसे दूसरे तरीके से कह देना। जैसे किसी को कह रहे हैं, कोई काम नहीं करता, उसे कह रहे हैं भाई तुम क्यों काम करोगे, तुम तो बड़े इंसान हो। उसकी बड़ाई भी कर दी और उसकी घटाई भी कर दी, यानी कि उसके उस पर कटाक्ष किया एक प्रकार से, भाई तुम काम नहीं करते। Satire के अंदर जो अगले का एटीट्यूड, ह्यूमर और विट है उसके ऊपर सीधा कमेंट किया जाता है। अगला हमारा आयरोनी। आयरोनी क्या होता है कि जिस प्रकार से हम अपने फ्रेंड के घर जाने की सोचते हैं और वो जो हमारा फ्रेंड है वो हमारे घर आया आ गया होता है, तो क्या होता है, हम उसके घर गए हुए हैं, वो हमारे घर आया है, तो इस प्रकार से जो घटना हो जाती है ना उसे आयरोनी बोलते हैं, जिसके अंदर हंसी भी आए और हंसी ना भी आए। अगला हमारा Voice और Parsona. Parsona का मीनिंग होता है अभिनय, मतलब नाटक करना। इसके अंदर किसी प्रकार की जो फीलिंग्स मन में नहीं होती उसके अपोजिट या फिर उसके अनुसार ऐसी बातें लिखी जाती है जिसके अंदर नाटक सा प्रतीत होता है। दूसरे को देखने वाले को उसे ऐसा नहीं लगता कि ये उसकी सेल्फ फीलिंग्स है, उसके अपोजिट होता है ये। तो इस तरह से हमारे जो भी डिवाइसेस है वो पूरे हुए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी अगली नोटिफिकेशन को आप पा सकें।